आप देख रहे हैं तेश्कवाट 24 और वक्त है खबरों का रिवा जिले के हाईवे में इन दिन लुटेरों का आतंक बरकरार है जो दिन वदिन बढ़ता ही जा रहा है यहां हाईवे में लगतार हो रही वारदादों के बाद भी पुलिस रुटोरों का अब तक कोई सुराग तक नहीं जुटा पाई है जिससे बदमाशों के होसले इसकदर बुलंद हैं कि वह लगतार वारदातों को अंजाम दे रहे हैं दरसर रिवा के मौगन जिस्थित हाईवे में गुरुबार को एक वार फिर अग्याद बदमाशों ने राहगीर युवक पर हमला कर लूट की घटना का शिकार बनाया है बदमाशों ने पीड़ित युवक का मोबायल सहित बाइक लूट ली जिसके बाद पीड़ित ने थाने पहुँच कर शिकायद दर्ज कराई घटना मौगंज इस्थित पन्नी ओवर व्रिज के नीचे की है जहां राहगीर युवक पर हमला कर लूट की वारदात को अंजाम दिया गया है जानकारी के मुताबिक मौगंज रिवासी अब्धियश पटेल नामक युवक बीती शाम लगवक 6 वजे रिवा से मौगंज बाइक से जा रहा था पीडित बाइक सवार जैसे ही मौगंज थाना शेत्र के पन्नी ओवर व्रिज के नीचे पहुँचा तबी तीन के संख्या में आया ग्याद बाइक सवार युवको ने उसे रोक लिया और बिना कुछ बात चीत किये ही उसके साथ मारपीट करने लगे गटना की वक्त पीडित जब तक कुछ समझ पाता तब तक आरोपी उसका मोबाइल और बाइक लूट कर फरार हो गये जिसके बाद पीडित मौगंज थाने पहुचा और शिकायत दर्ज कराई मोगंज थाना प्रवारी श्वेता मौरे स्टाप के साथ मौके वर पहुची लेकिन बदमाशों का कोई पता नहीं चल सका बताते कि इसके पहले भी मोगंज थाना शेत्र में बाइक सवार बदमाशों द्वारा लूट की कई वारदातों कंजान दिया गया है लेकिन अब तक किसी भी वारदात का खुलासा करने में पुलिस सफल नहीं हो सकी है फिलाल एक बार फिर हुई बाइक सहित मौबाइल लूट की वारदात के बाद पुलिस बदमाशों की तलास में जूटी हुई है पुलिस सब्सक्राइब क्या क्या ले गए हमारे मौबाइल ले गए दस हजार की और प्लस गाड़ी लेकर गए